नमस्कार दोस्तों सभी का स्वागत है कैच अध्रिक मॉम लाइपस्टाल में दोस्तों आज मैं आप लोगे अपना कुछ अनुभाब फियार करने आई हूँ एगारो ओटीची में फर्स टाइम किचन में यूज कर नहीं हूँ 40 लिटर के ओटीची है जो मुझे फर्स टाइम बेकिंग में हेल्फ करेगी और मेरा बेकिंग भी बहुत अच्छी भी हुई थी तो देखिए मैं पहले आपको इंडॉर पार दिखा देते हूँ इसका दो रोड है उपर दो रोड है नीचे जिसमें से हीट निकलते है जिसमें पूरा कुकिंग इस हीड में होती है तो और एक छोटू लाइट है और अंदर पूरा मेटल का जो है बोडी है मुझे बहुत अच्छा लगा इसका यह पार्ट की जब यह बाहर से देखती हूं और अंदर जब लाइट जलता है तो पूरा क्लियर ली दिखता है जैसे में मीरर में देख रही हूं तो इसका जो ग्लाज ड बाद है तो बाकी क्लिविंग प्रोसेस जो है आप लोगों बाद में दिखाऊंगी फिलाल आज मैं बेकिंग करूंगी ओही आपको दिखाऊंगी एग्रेसिब भी शेयर कर यह हूं आपके साथ और कुछ टिप्स भी है तो चलिए अगाड़ों का यह जब मैंने लिया था होटेछे की इसके सथ कुछ मिलत मिला था ओहू में एकसे मैं दिखाऊंगी दयाने निछेआ एक ट्रेस देक ही है Terrace में मुझे जब में तोस्टार वाली एगराग जो करने में बहुत इसी हो जाता है और बैकिंग ट्रेस जो में काला निकालने में आसानी होगी और इसमें से एक वाला होल्डर में मेरा था जिसमें तंदूर कर जो रोड है वह में बहार निकाल सकती हूँ तो अभी बेकिन प्रोसेस में चला जाते हैं तो ओटी चीको मैंने में 180 की टेंपराचर में सेट के दिया और कन्वेक्शन मूड में देके बंडा मिन के लिए टी हीट में डाल दिया चले केक का में बटा देती हूँ अभी दो कप आठा हाँ दोस्तों आठा का केक में बनाऊंगी और डेर कप छीपी से हुई चीनी कुकिंग के लिए बेस्ट ओप्शन है ओटीची मुझे लगता है खाना जो लोग बनाना चाहते है जो शौकी ने पैशनेट है तो लोग के लिए ओटीची इस बेस्ट ओप्शन तो अभी तो यहां पर ले लिया मेंने हाप काप मिल्ट पाउडर अभी दूंगी एक चमज अधा चमज बेकिंग सोडा दो चमज कोको पाउडर क्योंकि हम लोग चॉक्लेट केक बना रहे हैं आपको और भी कुछ डाल सकते हैं बस में कोको पाउडर से बनाओंगी दे दिया ही यहां परहत चमज सिनमन पाउडर और अभी इसको मिक्स करेंगे बटर से एक कप बटर म मैंने इसमें डाल दिया थोड़ा सा रख दिया पहले थोड़ा साम इसको मिक्स कर लूँगी उसके बाद और एक कप बटर इसमें डाल दूँगी मुझे लगता है जो लोग प्रेशनेट है और घर में वच्चे वगड़ा अगर होंगे तो उटीची रखना जरूरी है क्योंकि वह बाहर का खाना चितना कम खाना अच्छा है यह पर मैंने दे दिया है दो कप मिल्क तो इसमें अभी अच्छी तरह से मुझे रेडी करना है लंस बगरा नारा है तो मेरे रेडी हो गया एक चमस वंद्वनिला एसेंस देकर इसको मिक्स कर लूँघी अब इमेरे ट्रे जो है इसमें घ्रिस करी यह बटर का यह मेरा रोटी वाला पाव वाला ट्रे है बट इसे में में केक आज बनाओंगी तो चलिए मैंने इसमें पे केक कांचिलर को मैं ने दे दिया अंदर अभी जो टाइनी सेट करना है तो मैं इसको 30 मिनिट सकते हैं तो मेरे जब केक के जो quantity है उसी हिसाब से मैंने सेट किया हुआ है तो कन्वेक्शन मोर में दिया हुआ है देखिए दोस्तों इवाला पार्ट उपर का जो है फांचनल पार्ट और नीचे टेम्पराचर का पार्ट है उटनी डिग्री में दिया हुआ है किक का टाइम म तक टेमपरचर सकते हैं इस ओटीची में फिरल तो हमें 40 मिट चाहिए और एक बात दोस्तों जब भी अब आप करेंगे और जब भी कुकिंग करेंगे प्री हीट जरूर कीजिएगा अब प्री हीट नहीं करेंगे तो खाना आपका जो कुकिंग जो है वह आपका ठीक ठाक से नहीं होगा दोस्तों और हो सकता है कुकिंग आपका खड़ाब भी हो जाए तो इसलिए पी हीट जरूर कीजिएगा और एक बात है कि टाइम वगेरा ठीक ठाक सेट कर लेंगे तो खाना आपका ठीक ठाक से बन जाएगा अगर नहीं भी हुआ तो फिर सब 10-15 मीट एकस्टा भ एकस्टा भी होटाएगा तो देखे मेरा केक वेरी वेरी सौफ्ट एंट फ्लॉपी भी हुआ है तो आप लोग जरूर राइक कीजिएगा और मेरा वीडियो अगर अच्छा लागे तो आप लोग प्लिस लाइक जरूर कीजिएगा नहीं है तो चैनल में जरूर क्यान मेरा शेल कИ हुआह खताओगा तो तो चैनल में तक्यान एकन हार